हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर याद दिलाना चाहूँगा, कल के दिन की बात करें तो STOCK MARKETCLASSES, यस एक और एक चैनल है मेरा, आप चाहो तो इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कल साढ़े दस बजे की बात करें तो इस चैनल के ऊपर बहुत ही एक इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, कुछ ना कुछ आपको अच्छा ही उस वीडियो से सीखने को, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कुछ ना कुछ अच्छा सीखने को मिल जाएगा। सो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर आप चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। हर सैटरडे के दिन की बात करें तो साढ़े दस बजे एक वीडियो तो आ ही जाता है। सो चलिए फिलहाल इस वीडियो को कंटिन्यू यहाँ पे कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे हम लोगों ने ओपन किया कंपनी के नंबर्स। यस, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो ये देखा जाए तो one of my favourite company, आप चाहो तो ऐसे भी बोल सकते हो। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ दोस्तों कि यहाँ पे अगर इस वीडियो को लगभग एक लाख लोगों ने देख लिया, रफली मैं बात कर रहा हूँ, तो मैं आपको बताना चाहूँगा लगभग 97,000 लोगों के आसपास इस कंपनी के प्रोडक्ट्स ज़रूर रहेंगे। मतलब अगर एकदम आसान भाषा में बोल दूँ तो 97% लोगों के पास इसके प्रोडक्ट होने की संभावना बहुत ज़्यादा है, राइट। ऐसे कोई गारंटी नहीं है, ये तो परसेंटेज एक्सटीमेशन होता है, बट इससे आप लोगों को एक बात तो पता चली कि यस इस कंपनी का प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, शायद से आपके घर में भी इस कंपनी का प्रोडक्ट यहाँ पे पाया जा सकता है। कौन सा प्रोडक्ट है वो बाद में हम लोग बात करेंगे, पहले कंपनी के नंबर देख लेते हैं। तो फिगर्स इन करोड़ है, 636 जून मार्च जून सीक्वेंस बिल्कुल सही है। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं टोटल इनकम 2550 करोड़ का इनकम है, राइट। सो दोस्तों इसी इनकम को अगर आप लोग यहाँ पे कंपेयर करोगे पिछले क्वार्टर के हिसाब से, सो वहाँ का इनकम आप देख सकते हो लगभग 2050 करोड़, यहाँ पे 2550 करोड़, वहाँ पे 2050 करोड़, मतलब रफली मैं बात करूँ 500 करोड़ की जंप देखने को मिल रही है दोस्तों, क्वार्टरली जंप देखने को मिल रही है। आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि यहाँ पे कोविड की सेकेंड वेव थी, फिर भी इस कंपनी ने अच्छा खासा 500 करोड़ का तो इनकम यहाँ पे जनरेट किया है। अभी इनकम का अर्थ क्या रहता है, ये पहले हमें क्या इंडिकेशन देता है, इनकम कैसे आती है आपके जेब में? ऑब्वियसली उस कंपनी के प्रोडक्ट्स बिके गए हैं, उसके बाद एक्सपेंसेस आएंगे, वो सब कुछ अलग बात है, एडजस्टमेंट रहेंगे, बट ये तो हमें इंडिकेशन देता है कि कंपनी के प्रोडक्ट्स की डिमांड तो बहुत ही शानदार थी। 500 करोड़ का जंप हम लोग को देखने को मिल रहा है क्वार्टरली, एंड वो भूलना नहीं चाहिए कि स्ट्रगल भी यहाँ पे जरूर देखने को मिला था। ईयरली बात करें तो आप देख सकते हो 1944 था, जो कि अभी 2552 करोड़ हो चुका है। सो ईयरली तो जंप रहेगा, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तभी का तो क्वार्टर वन तो बहुत ही खतरनाक था, तो उसको बीट करना मतलब बच्चों का खेल है, हर कोई कंपनी बीट यहाँ पे कर रही है। एक्सेप्शन है कुछ कंपनीज का बिजनेस जिनका इंपैक्ट नहीं होता, बाकी कंपनीज को तो इंपैक्ट झेलना पड़ा था। सो इनकम तो कंपनी का बहुत ही शानदार नज़र यहाँ पे आ रहा है। अभी बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस, सिर्फ इनकम देख के काम नहीं चलेगा। सो 2085, 1739 एंड यहाँ पे बात करें तो 1500। सो एक्सपेंस भी अच्छी तरीके से बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। बट एक ओवरव्यू में लेके चलूँ तो आप देख सकते हो कि इनकम कितने से बढ़ा, लगभग 500 से। एंड एक्सपेंस की बात करें ये भी बढ़ा है बट 300 से, मतलब मोटा मोटी की अगर मैं बात करूँ सो 200 सीआर का फायदा यहाँ पे कंपनी को होते हुए देखने को मिल रहा है, सिर्फ क्वार्टर की बात करें तो। एंड यही चीज़ अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे कंपनी का जो PROFIT है before any adjustment and tax, रफली मैं बात कर रहा हूँ 467 सीआर का PROFIT है, जो कि पिछले इसमें लगभग 300 करोड़ का था। एंड एक साल पहले की बात करें तो 443। सो ईयरली भी जंप है एंड क्वार्टरली भी जंप है। क्वार्टरली तो बहुत ही शानदार जंप देखने को यहाँ पे मिल रही है, लगभग 150 करोड़ का PROFIT कंपनी ने एक्स्ट्रा यहाँ पे कमाया है। ये कंपनी का मेन बिजनेस का PROFIT है। अभी हम लोग बात करेंगे अलग-अलग एडजस्ट में आएंगे, ये आएगा वो आएगा, तो चलिए अभी देख लेते हैं यहाँ पे कि फाइनल फिगर क्या है। टैक्स को भी हम लोग माइनस करके देखेंगे, net profit for the period for the year, जैसा आप चाहो बोल सकते हो। ये वाला PROFIT आप लोगों को न्यूज़ चैनल के ऊपर, टीवी के ऊपर, सभी जगह पे, सोशल मीडिया के ऊपर मतलब दिखाते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। कितना है, 365, पिछले क्वार्टर में 227 एंड यहाँ पे 388। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि एडजस्टमेंट से बहुत सारी चीज़ें बदल जाती है, बट स्टिल आप लोग कह सकते हो कि बहुत ही शानदार जंप हम लोग को कंपनी के बिजनेस में यहाँ पे देखने को मिल रही है। अभी जो डायरेक्टली सिर्फ कंपनी के PROFIT को ही देखेगा कि 388 का 365 हुआ तो इसको ऐसा लगेगा कि year on year basis number खराब है। तो ऐसा ईजिली नहीं रहता है कि सिर्फ नंबर देखना होता है, क्योंकि इसके बीच में बहुत सारे ट्रांजेक्शन यहाँ पे एंड एडजस्टमेंट हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो इस चीज़ को भी आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे फोकस में रखना है। सो इतना मैं कह सकता हूँ दोस्तों, कंपनी के नंबर बहुत ही शानदार है, क्योंकि अगर आप लोग देखोगे जो मेन बिजनेस हम लोगों ने यहाँ पे चेक कर लिया वो बहुत ही शानदार देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट अभी हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे ईपीएस के ऊपर। अभी ईपीएस भी उसी फॉर्म में यहाँ पे रहेगा जिस फॉर्म में आप लोगों ने एनपीएटी यहाँ पे देख लिया है। ये यूजुअली जो एनपीएटी रहता है ना, एनपीएटी बोलने से अच्छा मैं कहना चाहूँगा ईपीएस। यस, ये जो ईपीएस रहता है वो यूजुअली आप लोगों ने ईयरली पूरा चेक करना चाहिए, क्वार्टरली भी चेक करना चाहिए, जो दिया होता है वो तो हम लोग स्टडी करते हैं, बट ईयरली अच्छा इंपैक्ट देखने को मिल जाता है। क्योंकि ईपीएस में क्या रहता है कि net profit after tax and tax adjustment आप लोगों को पता है कि इतने अलग-अलग टाइप के हम लोग को देखने को मिलते हैं, अभी पे करते हैं या फिर कभी-कभी डेफर्ड हो जाते हैं, कभी बाद में पे किए जाते हैं, कभी एक साथ पे किया जाता है। सो इसके चलते ईपीएस के ऊपर इंपैक्ट आता है, क्योंकि जो PROFIT लिया जाता है वो टैक्स के बाद वाला होता है। सो मैं हमेशा प्रेफर करता हूँ कि ईयरली बेसिस के ऊपर ईपीएस को यहाँ पे अच्छी तरीके से हमें जज करना मिलता है, क्योंकि अल्टीमेटली ईयरली बेसिस के ऊपर जो टैक्स लगता है वो सेम ही लगेगा। सो ये चीज़ मैं थोड़ा सा ज़्यादा फोकस में रखता हूँ। क्वार्टरली बात करें तो आप लोगों को जैसे टैक्स एडजस्टमेंट रहेगा उसके ऊपर सारी चीज़ें डिपेंड करती है। सो क्वार्टरली अच्छा नंबर्स देखने को मिल रहा है, ईयरली देखोगे तो स्लाइटली गिरावट देखने को मिल रही है, बट इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि कंपनी का मेन बिजनेस अच्छा यहाँ पे चलते हुए देखने को मिल रहा है। क्या यहाँ पे बाइफर्केशन दिया हुआ है, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे अगर सेगमेंट वाइज रेवेन्यू रहेगा तो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे है सेगमेंट वाइज रेवेन्यू, बट यहाँ पे जो चीज़ें बताई गई है वो India and outside the India का यहाँ पे सेगमेंट वाइज बताया जा चुका है। चलो यहाँ पे ये भी पढ़ लेते हैं, वैसे भी हम लोग अलग-अलग बिजनेसेस के अलग-अलग सेगमेंट देख लेते हैं। यहाँ पे हम लोग डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल में भी इनका मार्केट कैसा चल रहा है, कैसा परफॉर्मेंस चल रहा है वो देख लेते हैं। ये देखिए sales and other operating income, operating मतलब मेन इनकम ये, आलतू फालतू की इनकम यहाँ पे ऐड किए हुए नहीं है। तो सिर्फ हम लोग यहाँ पे टोटल सेगमेंट रेवेन्यू देखेंगे, उसके बाद हम लोग इंटरनल उनके कोई एडजस्टमेंट को फिलहाल यहाँ पे टच नहीं करेंगे। सो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें जो शुरुआती में हम लोगों ने जो इनका रेवेन्यू देखा उसका बाइफर्केशन देख लेते हैं। इंडिया में अगर मैं बात करूँ 1992, 1574 एंड 1480, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इंडिया में तो इनका बिजनेस अच्छा चल रहा है। एंड इंटरनेशनल लेवल पे बाय बात करें five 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 three three, four three eight and four four five, मतलब इंटरनेशनल लेवल पे भी अच्छा खासा बिजनेस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब ग्रोथ तो दोनों जगह पे, इंडिया में भी है एंड आउटसाइड द इंडिया भी है। सो, बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस फिलहाल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कंपनी की बैलेंस शीट जो हम लोग हमेशा यहाँ पे चेक करते हैं, फिलहाल 3000 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। देन कंपनी के ऊपर एक रुपए का भी कर्जा नहीं है, आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो। देन यहाँ पे शॉर्ट टर्म बोरिंग ये तो फ्लक्चुएटिंग मैनर में रहता है, फिलहाल डेढ़ सौ सी आर के आसपास देखने को मिल रहा है। एंड कैश की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें three three nine eighty seven one one C R का कैश देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो कंपनी के बैलेंस शीट भी हम लोग को स्ट्रॉन्ग ही नजर यहाँ पे देखने को मिल रही है। इसके पहले भी अगर हम लोग नंबर्स की बात करें, आप देख सकते हैं 2017, 18, 19, 20, 21, यहाँ पे स्लोली स्लोली ग्रोथ यहाँ पे रहती है। सो, यहाँ पे मैं एक ज़बरदस्त आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहूँगा, इसको स्किप नहीं करना है कि अगर आप लोगों को ये लगता है कि ये 500 रुपये का स्टॉक है चलिए ब्लाइंडली निवेश कर लेते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। इस कंपनी का डिसएडवांटेज अगर आप लोग मतलब सुनना चाहते हो तो यही है कि कंपनी कंपैरेटिवली स्लो चलती है। यस, धीमे धीमे चलेगी। अगर आपको लगता है कि रॉकेट की तरह उड़ेगी, आज 500 है बाद में ये 2000 हो जाएगा, हो सकता है, बट उसके लिए ज़बरदस्त टाइम यहाँ पे लेगी। कुछ Stocks आप लोगों को बहुत ही तेज़ भागते हुए देखने को मिल जाते हैं, सो उस टाइप की ये कंपनी यहाँ पे नहीं है। सो इसी चीज़ को पकड़कर बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स भी यहाँ पे आ जाते हैं, सर आप ऐसी बातें करते हो कि ये कंपनी कंपैरेटिवली स्लो चलती है या फिर स्लो रिटर्न्स मिलते हैं, तो क्यों इस कंपनी में जाना चाहिए, छोड़ दीजिए, जो फास्ट रिटर्न वाले उन्हीं को पकड़ लीजिए। पर दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको पोर्टफोलियो यहाँ पे प्रॉपरली वेल बैलेंस रखना है। अच्छे कंपनीज भी आप लोगों ने पकड़ने यहाँ पे चाहिए, फास्ट वाले भी पकड़नी चाहिए। अगर हम लोग सारे के सारे Stocks को, मतलब ऐसे कंपनीज को भर के रख दे पोर्टफोलियो से कि सब के सब फास्ट भागते, फास्ट मतलब यूजुअली ये small cap, micro cap, mid cap वाले स्टॉक, राइट, तो आपका पोर्टफोलियो उतना रिस्की हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल हो जाएगा। एक ज़माने में बहुत ही तेज़ी देखने को मिल जाएगी, कभी-कभी बहुत ज़्यादा गिरावट भी देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। तो हमें वेल बैलेंस पोर्टफोलियो यहाँ पे चाहिए, ये चीज़ को हमेशा याद रखना। एंड ये कंपनी अगर मैं बात करूँ तो कंपैरेटिवली बहुत सारे लोगों के पोर्टफोलियो में तो ये रहेगी ही रहेगी, क्योंकि बहुत ही अच्छा खासा स्टॉक हमें देखने को यहाँ पे मिल जाता है। इसका एग्जांपल भी मैंने पहले भी यहाँ पे दिया था कि क्रिकेट की जो 11 प्लेयर्स की टीम रहती है, आप सभी लोगों को पता है, तो 11 प्लेयर्स भी आप देखते हो वेल बैलेंस टीम होती है। यहाँ पे बैट्समैन होते हैं, कुछ ऑलराउंडर होते हैं, एक विकेट कीपर होता है, एक बॉलर होता है, बॉलर में भी स्पिनर होता है, फास्ट बॉलर होते हैं। थोड़ी ना सारे के सारे 11 बैट्समैन खिला दोगे, राइट। तो ऐसा पूरा पोर्टफोलियो डेंजर नहीं बना देने का, तो उसमें वेल बैलेंस मिक्स कंपनी अभी आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिलनी चाहिए। तो उसके लिए ये कंपनी बहुत ही परफेक्ट कंपनी है। नेट प्रॉफिट की भी बात करें सालों साल तो आप देख सकते हो रॉकेट की तरह नहीं है, बट धीमे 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 बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो इस पॉइंट को भी ज़रूर आप लोगों ने नोट करना है। देन दोस्तों बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो आप लोग खुद यहाँ देख सकते हो कोई भी शेयर यहाँ पे प्रमोटर का गिरवी नहीं है। लगभग 60% प्रमोटर खुद यहाँ पे होल्ड करते हैं। फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें तो 25% उनके पास भी है, मतलब बचा हुआ रहेगा कितना, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन भी 10% होल्ड करते हैं। एंड पब्लिक की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो पाँच साढ़े पाँच परसेंट। सो पब्लिक आप देख रहे हो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है, पहले 6.6 था, देन कम कम होते हुए देखने को मिल रहा है। क्यों कम हो रहा है? इसीलिए क्योंकि ये कंपनी कंपैरेटिवली स्लो चलती है। जिसने भी यहाँ पे निवेश किया होगा वो डेफिनेटली कुछ समय के बाद एग्जिट हो जाता है क्योंकि उसको फास्ट रिटर्न नहीं मिलते। इसलिए पहले ही बता देना चाहूँगा कि कंपनी कंपैरेटिवली स्लो यहाँ पे चलती है। सो ये पॉइंट आप लोगों ने दिमाग में फिट करके यहाँ पे रखना चाहिए। सो ये कौन सी कंपनी है, कौन से प्रोडक्ट की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, तो दोस्तों आप लोगों ने सुना होगा सफोला, यस। उसी के साथ साथ आप लोगों ने सुना होगा पैराशूट ऑयल, अभी तो बहुत सारे लोगों को पता चल भी गया। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे मैरिको लिमिटेड की। यस, पैराशूट ऑयल जैसे मैंने कहा कि 95 टू 97% इंडियन फैमिलीज के घर में आप लोगों को पैराशूट ऑयल तो देखने को यहाँ पे मिल ही जाएगा। एंड उसको रिप्लेस करना एचयूएल को भी पॉसिबल नहीं हुआ था, एक बार कोशिश की गई थी बट एचयूएल भी ज़बरदस्त फेल वहाँ पे हो चुका था। सो पैराशूट ऑयल की अगर हम लोग बात करें तो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर ये उससे रिलेटेड ये कंपनी है। एंड मार्जिन की भी बात करें पैराशूट ऑयल की तो लगभग 12% के आसपास देखने को मिल चुका है। अगर मैं सफोला की बात करूँ दोस्तों तो 23% से 24% सफोला का मार्जिन बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो कंपनी का बिजनेस बहुत ही शानदार देखने को यहाँ पे हम लोगों को मिल चुका है। सो अगर आप चाहो तो यहाँ पे मैरिको लिमिटेड इस कंपनी को यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। मैं थोड़ा सा अभी चार्ट पैटर्न इसका ओपन करता हूँ। ये देखिए फाइव फोर्टी सेवन, साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास अभी फिलहाल ये कंपनी देखने को मिल रही है। अगर मैं इसका एक साल के रिटर्न्स की बात करूँ तो 50% देखने को मिल रहा है। 50% भी बहुत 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 शानदार रिटर्न्स होते हैं, इसको कम मत समझ लेना, राइट। एंड खास करके 50% मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो, इसका आधा कर लो अगर आप लोग यहाँ पे देखना चाहते हो। मतलब इसके भी इस लेवल पे हम लोग को ये पहले कंपनी देखने को यहाँ पे मिल रही थी। एक्सट्रीम गिरावट की मैं बात करूँ तो, तो आप देख सकते हैं 340 के आसपास थी, अभी हम लोग को बढ़ते हुए यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। सो, उसके बाद अगर हम लोग 5 साल की बात करें तो आप देख सकते हो 5 साल में कितना है, 84%। पॉइंट टू बी नोटेड, एक इस साल के रिटर्न्स 50% एंड 5 साल के रिटर्न 84%, मतलब ये जो साल है ये वाला अभी का, इसने ही सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है। उसके पहले आप देख सकते हैं एक साइडवेज पैटर्न देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो इसलिए कहना चाहूँगा कि निवेश करना है तो सोच समझ के करना, भयंकर पेशेंस चाहिए, आपका पेशेंस बहुत ज़्यादा यहाँ पे टेस्ट होने वाला है। सो, यहाँ पे निवेश करने का फायदा यही कि मजबूत है फंडामेंटली। ये देखिए इस कंपनी का चार्ट देखिए, धीमे धीमे ग्रो होगा, राइट। एंड ये कंपैरेटिवली सस्ते दाम पे ऊपर मतलब पाँच सौ रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। मैरिको लिमिटेड की यहाँ पे मैं बात कर रहा था, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो अगेन कह रहा हूँ दोस्तों कि आप चाहो तो इग्नोर भी कर सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं। कुछ लोग होते हैं जो ओपनली बोलते हैं सर नहीं इतना स्लो मुझे पसंद नहीं आता है, मुझे थोड़ा फास्ट शेयर्स ही पसंद आते हैं, चाहे उसमें रिस्क क्यों ना हो। ये बहुत ही स्लो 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 चल रहा है। आप पाँच साल का भी चार्ट पैटर्न देख लेना, इतना स्लो मतलब बहुत ही मतलब आप कह सकते हो कि हालत यहाँ पे खराब हुई थी। आपको पता है कल भी मैंने एक वीडियो बनाया था कि कसम खा लो इस कंपनी को लॉस में मत बेचना, ये कंपनी तो मैंने इतनी बार कवर की थी, अभी फाइनली जाके वो भाग गई है। तो अब जाके जो चाहे वो प्रॉफिट बुक भी कर सकता है। जो लोगों में पेशेंस नहीं था, जिनमें पेशेंस है वो डेफिनेटली यहाँ पे कंटिन्यू कर सकता है पाँच सौ रुपये में। और इससे मतलब बेहतर स्टॉक भी मैं अगर बात करूँ, अगर मैं लिस्ट बनाता हूँ पाँच सौ रुपये की स्टॉक्स की लिस्ट में, तो ये स्टॉक तो ज़रूर यहाँ पे आएगा ही आएगा। सो मैरिको लिमिटेड जिसके प्रोडक्ट भी शायद से आप लोग इस्तेमाल कर रहे होंगे, तो आप भी खुद उन कंपनीज के प्रोडक्ट्स को मतलब उसका ड्यू डिलीजेंस आप लोग कर सकते हैं एंड उसके हिसाब से एनालिसिस करके अगर आप चाहो तो इसमें भी निवेश करके आगे बढ़ सकते हो। कंपनी के नंबर लॉन्ग टर्म के हिसाब से सही है, अगर आप चाहो तो यहाँ पे कंटिन्यू भी कर सकते हो। सो आई आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।